जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल में। आज की वीडियो में हम लेकर आए हैं आपके लिए यहाँ पर हिंदी साहित्य के बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर। ये अपनी जो टेस्ट सीरीज चल रही है जिसका ये पार्ट पाँच है, चार पार्ट अपलोड हो चुके हैं, तो भाई भी आप देखना ना भूलें। और सभी लोग यहाँ पर वीडियो को लाइक अवश्य कर लें। एक पार्ट में अपन यहाँ पर पचास क्वेश्चन कंप्लीट करते हैं, वो भी बहुत ही कम समय में। तो सभी लोग वीडियो को लाइक कर लें। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबाएँ, ऑल पर क्लिक करें ताकि ऑल वीडियो की जानकारी सबसे पहले आपके यहाँ तक पहुँचे। ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का अपना ये वीडियो। आज का फर्स्ट क्वेश्चन है, काव्य में दुखांत श्रेष्ठतम विरलतम वस्तु है, किसका कथन है? ये कथन बताना है, बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन आपसे यहाँ पर पूछा गया है। कथन बताइए किसका है ए, तो आपका सही आंसर क्या होगा? आंसर बनता है तो आप कमेंट में जरूर बताएं। और यहाँ पर आपका सही आंसर है रिचर्ड्स, रिचर्ड्स आपका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, क्या है अगला क्वेश्चन? तो देखिए, कौन सा पाश्चात्य आलोचक काव्य को काव्य के रूप में देखने का आग्रही है और किसी अन्य रूप में नहीं? तो ये जो कथन है यह किसका है ये आपके लिए बताना है। कौन सा वह पाश्चात्य आलोचक है जो काव्य को काव्य के रूप में देखने का आग्रही है, अन्य किसी रूप में नहीं? तो आपका सही आंसर है क्वेश्चन नंबर दो का विकल्प नंबर एक इलियट आपका सही आंसर यहाँ पर है। अगला क्वेश्चन पूछा गया है, आलोचक आलोचना का प्रस्थान बिंदु तो भाव और उसकी अनुभूति है। आलोचना का प्रस्थान बिंदु तो भाव और अनुभूति है, पर उसकी परिणति बोध में होती है। किसका कथन है ये? ये कथन बताना है, बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछा गया है। ये कथन बताइए किसका है? तो क्वेश्चन नंबर तीन का सही आंसर है सी, यानी कि कॉलरिज। कॉलरिज आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन क्या है? देखिए अगला क्वेश्चन पूछा है, सदोष उत्तमता और निर्दोष मध्यमता में कौन सा अधिक ग्राह्य है? यह प्रश्न किसका है ये बताइए। तो क्वेश्चन नंबर चार का आपका जो सही आंसर है वह है आपका यहाँ पर क्या है, आपका राइट आंसर होगा यहाँ पर लोजाइंस आपका यहाँ पर सही आंसर है, विकल्प नंबर एक राइट आंसर होगा। कवि को निर्माता किसने कहा है ये आपके लिए बताना है। चार विकल्प आपके यहाँ पर दिए गए हैं। कवि को निर्माता कहा है, कवि को निर्माता किसने कहा है? तो अरस्तु आपका यहाँ पर सही आंसर है, अरस्तु राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन क्या है, कवि को अनुकर्ता किसने कहा है? अनुकर्ता किसने कहा है? क्वेश्चन नंबर छह का सही आंसर बताइए। कवि को अनुकर्ता किसने कहा है? तो क्वेश्चन नंबर छह का सही आंसर है प्लेटो। प्लेटो आपका यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है क्या है, क्वेश्चन नंबर सात देखिए, उपयोगी कला और ललित कला में भेद स्पष्ट करने वाले प्रथम आचार्य कौन है? उपयोगी कला और ललित कला में, उपयोगी कला और ललित कला में भेद स्पष्ट करने वाले प्रथम आचार्य कौन है? चार विकल्प दिए गए हैं। क्वेश्चन नंबर सात का सही आंसर विकल्प नंबर सी यानी कि अरस्तु आपका सही आंसर है। अगला क्वेश्चन क्या है अगला क्वेश्चन? तो देखिए क्वेश्चन नंबर आठ आपसे यहाँ पर जो पूछा गया है, साहित्यिक क्षितिज पर किसके आविर्भाव के पूर्व इंग्लैंड में स्पेज स्पेजमोटिक नामक काव्य आंदोलन चल रहा था, ये आपके लिए बताना है। तो आपका यहाँ पर आठ का राइट आंसर है विकल्प number D Matthew Matthew Arnold Matthew Arnold आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नौ क्या पूछा गया है, देखिए क्वेश्चन नंबर नौ यहाँ पर पूछा गया है किसी दृष्टि में काव्य केवल आनंद का नहीं बल्कि सांस्कृतिक उन्नयन का भी साधन है। तो किसकी दृष्टि में है ये आपके लिए बताना है। तो क्वेश्चन नंबर नौ का राइट आंसर है मैथ्यू अर्नोल्ड। अर्नोल्ड आपका यहाँ पर सही आंसर, विकल्प नंबर एक आपका सही आंसर है। वाक्य रसात वाक्यम काव्यम वाक्य रसात्मक काव्यम किसकी उक्ति है ये आपके लिए बताना है। दंडी, भामह, वामन, विश्वनाथ, ये चार विकल्प दिए गए हैं। क्वेश्चन नंबर दस है और दस का सही आंसर आपका यहाँ पर जो है वह है विकल्प नंबर डी यानी कि विश्वनाथ आपका यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है प्रैक्टिकल क्रिटिसिज्म के रचनाकार कौन थे? तो इसके रचनाकार आपसे पूछा है, बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ग्यारह, और ग्यारह का सही आंसर आपका जो यहाँ पर है वह है राइट आंसर विकल्प नंबर एक रिचर्ड्स आपका यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है कौन सी रचना प्रेमाख्यान काव्य नहीं है? तो प्रेमाख्यान काव्य नहीं है, कौन सी रचना नहीं है? तो क्वेश्चन नंबर बारह का राइट आंसर आपका सी यानी कि अखराबट जायसी जी ये जो है प्रेमाख्यान काव्य नहीं। अगला क्वेश्चन, किस कवि को प्रेम मार्गी काव्य के अंतर्गत नहीं गिना जाता है? कौन से वह कवि हैं? कुतुबन, उस्मान, रज्जब या मंझन? तो तेरह का सही आंसर आपका जो है यहाँ पर वह विकल्प नंबर आपका सी यानी कि रज्जब। रज्जब आपका यहाँ पर सही आंसर है। रामचरितमानस की कथा वस्तु का विभाजन किस रूप में हुआ है? क्वेश्चन नंबर चौदह का सही आंसर है आपका यहाँ पर विकल्प नंबर डी यानी कि कांड। कांड आपका यहाँ पर सही आंसर है। रामचरितमानस की रचना मुख्य रूप से किस छंद में हुई? चौपाई, सवैया, सोरठा या दोहा? तो आपका सही आंसर होगा यहाँ पर पंद्रह का विकल्प नंबर एक यानी कि चौपाई। चौपाई आपका यहाँ पर सही आंसर है। पद्मावत की रचना किस छंद में हुई है? कवित्त, बरवैया, दोहा, चौपाई या छप्पाई? तो क्वेश्चन नंबर सोलह का सही आंसर होगा आपका विकल्प नंबर सी दोहा चौपाई। दोहा चौपाई पद्मावत की रचना किस छंद में हुई है? तो दोहा चौपाई आपका राइट आंसर है। भ्रमर गीत परंपरा का मूल उद्गम किस जो है मूल उद्गम स्थल कहाँ है? मूल उद्गम स्थल बताना, भ्रमर गीत परंपरा का मूल उद्गम स्थल कहाँ है? तो क्वेश्चन नंबर सत्रह का राइट आंसर आपका बी राइट आंसर है, श्रीमद् भागवत पुराण में ये आपका जो है राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन क्या है? तो अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन आपका देखिए पुष्टि मार्गीय संप्रदाय में पुष्टि का अर्थ है क्या है? तो पुष्टि मार्गीय संप्रदाय में पुष्टि का अर्थ बताना है। क्वेश्चन नंबर 18 का राइट आंसर क्या है? आंसर बनता है आपसे, तो आप कमेंट में आंसर जरूर बताएं। क्या है इसका सही आंसर? क्वेश्चन नंबर 18 का राइट आंसर बताना है। तो 18 का सही आंसर है भगवान की कृपा प्राप्त करना, ये जो है आपका यहाँ पर राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, तालाब की मछलियाँ कविता संग्रह किसका है? तालाब की मछलियाँ कविता संग्रह बताना है। चार विकल्प आपके यहाँ पर दिए गए हैं। क्वेश्चन नंबर है 19 और 19 का सही आंसर आपका यहाँ पर क्या है? तो नागार्जुन आपका यहाँ पर सही आंसर, विकल्प नंबर सी राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, भोर का तारा एकांकी के रचनाकार कौन है? विष्णु प्रभाकर, रामकुमार वर्मा, जगदीश चंद्र माथुर या उपेंद्र नाथ अश्क। क्वेश्चन नंबर 20 यहाँ पर पूछा गया है, भोर का तारा एकांकी के रचनाकार कौन है? तो जगदीश चंद्र माथुर आपका यहाँ पर सही आंसर है, विकल्प नंबर सी राइट आंसर आपका यहाँ पर है। अगला क्वेश्चन क्या है? तो देखिए, अलंकार ग्रंथ पद्माभरण की रचनाकार कौन है? तो इसके जो पद्माभरण की रचनाकार हैं देवभूषण पद्माकर या मतीराम। 21 का राइट आंसर है आपका यहाँ पर पद्माकर। कौन है? पद्माकर आपका सही आंसर यहाँ पर होगा। अगला क्वेश्चन क्या है? साय में धूप के रचनाकार कौन है? जैनेन्द्र कुमार, केसरी कुमार, दुष्यंत कुमार या बच्चन देव, बच्चन देव कुमार। तो क्वेश्चन नंबर 22 का राइट आंसर बताना है। और साई में धूप की रचनाकार हैं दुष्यंत कुमार, विकल्प नंबर आपका सी यहाँ पर राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन क्या पूछा गया है? मन रे परस हरि के चरण, यह भाव किस कवि का है? रैदास, मीरा, सूरदास या तुलसीदास? तो ये भाव किस कवि का है? तो 23 का सही आंसर है आपका मीरा। मन रे परस हरि के चरण, ये भाव मीराबाई आपका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, देखिए हिंदी सेवी मुसलमान कवियों में सबसे ऊंचा स्थान किसका है? तो ये आपके लिए बताना है सबसे ऊंचा स्थान किसका है। क्वेश्चन नंबर 24 का सही आंसर बताना है। हिंदी से भी मुसलमान कवियों में सबसे ऊंचा स्थान किसका है? 24 का राइट आंसर है विकल्प नंबर डी रसखान। रसखान आपका यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन, रसलीन का पूरा नाम है, रसलीन जो है इनका पूरा नाम क्या है? क्वेश्चन नंबर 25 का सही आंसर बताना है। तो सैयद गुलाब नबी आपका यहाँ पर सही आंसर है, इनका जो है पूरा नाम है। अगला क्वेश्चन है, अलंकार ग्रंथ कवि कुल कंठाभरण की रचनाकार कौन है? कवि कुल कंठाभरण की रचनाकार क्वेश्चन नंबर 26 का सही आंसर बताना है। तो आपका यहाँ पर सही आंसर क्या होगा? 26 का बी राइट आंसर है। बहुत बढ़िया, विकल्प नंबर बी जिन्होंने बताया उनका सही आंसर है। एक बार यहाँ पर वीडियो को सभी लोग लाइक अवश्य कर लें, जिन्होंने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो एक बार वीडियो को लाइक अवश्य कर लें। अगला क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है, दोहा में बनाया गया रस निरूपण का ग्रंथ रस प्रबोध किसकी रचना है? रस प्रबोध किसकी रचना है?
क्वेश्चन नंबर सत्ताईस का सही आंसर है रसलीन। किसकी? रसलीन, यानी कि विकल्प नंबर एक आपका यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है, भारत मित्र पत्रिका का प्रकाशन कहाँ से होता था? तो भारत मित्र पत्रिका का जो प्रकाशन होता था वह उदयपुर, गोरखपुर, फर्रुखाबाद या कोलकाता कोलकाता। तो आपका 28 का राइट आंसर है विकल्प नंबर डी, यानी कि कोलकाता आपका सही आंसर है। विकल्प नंबर आपका डी कलकत्ता यहाँ पर राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, यदि द्विवेदी जी ना उठ खड़े होते तो जैसी अव्यवस्था व्याकरण विरुद्ध और उटपटांग भाषा चारों ओर दिखाई पड़ती थी, उसी परंपरा जो है उसकी परंपरा जल्दी ना रुकती। यह जो पंक्ति है, यह पंक्ति किसकी है? तो क्वेश्चन नंबर उनतीस का सही आंसर आपके लिए बताना है। तो उनतीस का सही आंसर जो है यहाँ पर सी राइट आंसर है, यानी कि रामचंद्र शुक्ल जी की ये जो है पंक्ति है। अगला क्वेश्चन है, क्रोचे किस भाषा सॉरी किस देश के निवासी थे? ये आपके लिए बताना है, जो क्रोचे थे, क्रोचे ये किस देश के निवासी थे? तो क्वेश्चन नंबर तीस का सही आंसर है आपका इटली। विकल्प नंबर आपका सी यहाँ पर राइट आंसर है। दिनकर की पहली रचना कौन सी है? दिनकर जी की पहली रचना बताना है। पहली रचना महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछा गया है, तो कौन सी रचना है? तो इकतीस का सही आंसर आपका यहाँ पर क्या है? प्रणभंग आपका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, नूरजहां प्रबंध काव्य की रचनाकार कौन है? क्वेश्चन नंबर है थर्टी टू और थर्टी टू का नूरजहां प्रबंध काव्य की रचनाकार कौन है? तो बत्तीस का विकल्प नंबर एक गुरु भक्त से भक्त आपका राइट आंसर है। विकल्प नंबर एक आपका सही आंसर यहाँ पर है। पी लेना ही तो यहाँ पर देखिए अगला क्वेश्चन है, पी लेना ही तो है ही दुष्कर, पा जाना उसका दुष दुष्करतर, बड़ा भाग्य होता तब जब विश्व जीवन में आता है, कोई बिरला विष खाता है। जो है ये जो पंक्ति है, ये पंक्ति बताना किसकी ये पंक्ति है, तो बताइए। क्वेश्चन नंबर तैंतीस का सही आंसर बताना है। तैंतीस का राइट आंसर है बच्चन। बच्चन आपका विकल्प नंबर बी राइट आंसर है, इनकी पंक्ति है। अगला क्वेश्चन क्या पूछा गया है, तो देखिए, जड़ता है जीवन की पीड़ा और निस्तरंग पाषाणी क्रिया, तुमने अनजान अनजाने वह पीड़ा छवि के सर से दूर भगा दी। ये जो पंक्ति है, ये पंक्ति किसकी है? क्वेश्चन नंबर चौंतीस का सही आंसर बताना है। तो चौंतीस का विकल्प नंबर आपका राइट आंसर है एक, यानी कि त्रिलोचन। त्रिलोचन की ये पंक्ति है। अगला क्वेश्चन क्या पूछा गया है, देखिए अगला क्वेश्चन आपका ये रहा आपका अगला क्वेश्चन कि सच्चाई की पहचान की पानी साफ रहे, जो भी चाहे ले परख जला जलाशय के तल को, गहराई का वे भेद छिपाते हैं केवल, जो जान बूझ गंदला करते अपने जस को। जो पंक्ति है ये पंक्ति किसकी है, ये पंक्ति बताना है क्वेश्चन नंबर पैंतीस में राइट आंसर। तो पैंतीस का सही आंसर है दिनकर। दिनकर आपका राइट आंसर है, बहुत बढ़िया, दिनकर जिन्होंने बताया है उनका यहाँ पर सही आंसर है। वृंदा सॉरी अगला क्वेश्चन यहाँ पर जो छत्तीसवां क्वेश्चन पूछा गया है, वृंद का पूरा नाम क्या था? तो क्वेश्चन नंबर छत्तीस का सही आंसर होगा वृंदावन दास। वृंदावन दास आपका राइट आंसर, वृंद का पूरा नाम था। त्रिलोचन का पूरा नाम क्या था? तो क्वेश्चन नंबर सैंतीस का सही आंसर है त्रिलोचन का पूरा नाम पूछा है यहाँ पर, तो त्रिलोचन कुमार इनका पूरा नाम था। अगला क्वेश्चन क्या पूछा गया है? अगला क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है, देखिए क्वेश्चन नंबर है आपका अड़तीस कि किस लिए खड़ा रहा कि तुम मुझे जो है, इसलिए खड़ा रहा कि तुम मुझे पुकार लो, पुकार कर दुलार लो, दुलार कर सुधार लो, किसकी पंक्ति है ये? क्वेश्चन नंबर अड़तीस का सही आंसर बताना है। अड़तीस का राइट आंसर बताइए। तो ये जो पंक्ति है ये किसकी है? हरिवंश राय बच्चन, यानी कि विकल्प नंबर डी आपका यहाँ पर सही आंसर है, डी राइट आंसर है। जहाँ भूमि पर पड़ा सोना धसता, चांदी धंसती धंसती ही जाती पृथ्वी में, बड़ों बड़ों की हस्ती मातृभूमि की महिमा का बखान विद्रोही कविता में जो है किस कवि ने किया है, इसे ये जो बताना है विद्रोही कविता में किस कवि ने किया, ये आपके लिए बताना है। तो क्वेश्चन नंबर उनतालीस का सही आंसर है यहाँ पर क्या है right answer? B right answer है माखनलाल चतुर्वेदी। माखनलाल चतुर्वेदी आपका सही आंसर यहाँ पर विकल्प नंबर बी। अगला क्वेश्चन है एल फेल खेल भेल खलप पे गेल गेल और गजल की ढेल पेल सेल उस लत है, तारा सो तरनी धूरी धारा में लगत जिमी धारा पर पारा बर यो हलत है, किसकी रचना है ये? तो ये आपके लिए बताना है। क्वेश्चन नंबर चालीस का सही आंसर बताना है। तो चालीस का सही आंसर है आपका भूषण, विकल्प नंबर सी आपका यहाँ पर राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, साक्षी है इतिहास हम ही पहले जागे हैं, जाग्र जागृत सभी हो रहे हमारे ही अंग आगे हैं, शत्रु हमारे कहाँ नहीं भय से भागे हैं, कायरता से कहाँ प्राण हमने त्यागे हैं, ये किसकी पंक्ति है? क्वेश्चन नंबर इकतालीस का सही आंसर बताना है और इकतालीस का राइट आंसर है सिया रामशरण गुप्त आपका राइट आंसर होगा। सिया रामशरण गुप्त जी की ये पंक्ति है। अगला क्वेश्चन है, देव और दानव अभी तो यह फर्क है, एक ही आत्मा अपने पास रहती और दूसरे की उससे दूर, किसकी पंक्ति है ये? तो क्वेश्चन नंबर बयालीस का सही आंसर बताना है। तो बयालीस का राइट आंसर है हरि हरिशंकर परसाई आपका राइट आंसर यहाँ पर है, बिल्कुल सही। अगला क्वेश्चन है, हमारी नज़रों में एक निष्ठ श्रद्धा कोई मूल्य नहीं रखती, क्षण क्षण नया रूप धारण करने वाली श्रद्धा ही वास्तविक युग श्रद्धा है, किसकी पंक्ति है ये? तो क्वेश्चन नंबर तैंतालीस का सही आंसर क्या होगा, ये पंक्ति बताना है। तो तैंतालीस का आंसर है विद्या निवास मिश्र आपका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन, जलते हुए वन का बसंत किसकी रचना है? जलते हुए वन का बसंत ये रचना कौन, कौन की है, किसकी है? तो आपका राइट आंसर है क्वेश्चन नंबर चवालीस का विकल्प नंबर बी दुष्यंत कुमार। दुष्यंत कुमार आपका राइट आंसर है, ये इनकी रचना है। भ्रमर गीत का मुख्य प्रतिपाद्य क्या है? तो क्वेश्चन नंबर 45 का आपका जो सही आंसर है वह है आपका सी, यानी कि सगुण उपासना, सगुण उपासना की प्रतिष्ठा आपका यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है, सुजान सागर किसकी रचना है? क्वेश्चन नंबर 46 है, बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, सुजान सागर किसकी रचना है? तो घनानंद आपका यहाँ पर सही आंसर है, विकल्प नंबर आपका सी यहाँ पर राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, दुर्गेश नंदिनी किसकी रचना है? दुर्गेश नंदिनी ये रचना बताना है क्वेश्चन नंबर सैंतालीस में, और सैंतालीस का सही आंसर है बंकिम चंद्र चटर्जी आपका राइट आंसर है, विकल्प नंबर बी आपका सही आंसर है। उर्मिला किसकी रचना है? क्वेश्चन नंबर अड़तालीस का सही आंसर बताइए, उर्मिला किसकी रचना है? तो 48 का सही आंसर है कमलेश्वर, कमलेश्वर आपका यहाँ पर सही आंसर है, बिल्कुल सही, कमलेश्वर राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, दलित राजनीति का सौंदर्य शास्त्र किसकी रचना है? जयप्रकाश की, उदय राय की, ओम प्रकाश या राम सुजान? तो क्वेश्चन नंबर उनचास का सही आंसर आपका ओम प्रकाश वाल्मीकि, ओम प्रकाश वाल्मीकि आपका यहाँ पर सही आंसर है। तो दलित राजनीति का सौंदर्य शास्त्र किसकी रचना है? ओम प्रकाश वाल्मीकि। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर पचास, सखाराम बाइंडर किसकी रचना है? मुक्तिबोध, यशपाल, कमलेश्वर, विजय तेंदुलकर। तो 50 का राइट आंसर आपका यहाँ पर क्या होगा? राइट आंसर बताइए। 50वां क्वेश्चन है, बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, विजय तेंदुलकर आपका यहाँ पर सही आंसर है। बहुत बढ़िया, विजय तेंदुलकर राइट आंसर है। तो इस प्रकार अपने यहाँ पर बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन कंप्लीट हुए। कैसा लगा ये वीडियो आप कमेंट में जरूर बताएं। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबाएं, ऑल पर क्लिक करें ताकि ऑल वीडियो की जानकारी आपके यहाँ तक पहुँचे। ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। बहुत ही महत्वपूर्ण ये अपने यहाँ पर क्वेश्चन आंसर थे, तो सभी लोग एक बार वीडियो को लाइक अवश्य कर लें। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। सभी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।